Hi guys, welcome back to my channel Dhun Priya ki Entertainment. मैं हूं priya। कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। गाइस, आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो ये है कि pregnancy में स्ट्रेस से कैसे दूर रहें। सो, इस vedio में मैं आपसे शेयर करूंगी ऐसे कौन से टिप्स और ट्रिक्स हैं जिससे स्ट्रेस से दूर रहा जा सकता है। सो, vedio होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, तो मेरी vedio को लास्ट तक देखिए और vedio स्टार्ट करने से पहले मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। सो फ्रेंड्स, आपने ये देखा होगा कि pregnancy में न केवल शारीरिक बदलाव बहुत सारे होते हैं, इसके साथ साथ इमोशनल चेंजेस भी बहुत सारे होते हैं। बार बार मूड स्विंग करता है, बहुत चिड़चिड़ापन होता है किसी किसी महिलाओं को छोटी छोटी बातों पर, और काफी बार तो महिलाओं को अकेले में रोने का मन करता है। इसलिए शायद आपने देखा या सुना होगा कि घर में जो बड़े बुजुर्ग होते हैं वो हमेशा गर्भवती स्त्री को बोलते हैं कि हमेशा खुश रहें, क्योंकि इसका संबंध सीधे सीधे हमारे बच्चे से होता है। सो, इस vedio में कुछ ऐसे ट्रिक्स हैं जिसको आप फॉलो करके स्ट्रेस फ्री रह सकते हैं। सो टिप नंबर वन है गाइस, सबसे पहले तो आपको अपनी बॉडी को समझना होगा और खुले दिल से ये एक्सेप्ट करना होगा कि आप स्ट्रेस में हैं। आपको ये जज करना होगा कि आपकी बॉडी किस तरीके से वर्क कर रही है, क्योंकि जब तक आप ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि आप इस टाइम स्ट्रेस में हैं, तब तक आप उससे बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो टिप नंबर वन यही है कि आपको सबसे पहले समझना होगा कि आपकी बॉडी किस तरीके से वर्क कर रही है। एक्सरसाइज, मेडिटेशन, योगा। गाइज, ये रामबाण का काम करती हैं स्ट्रेस को रिलीज करने में। सो अपने रूटीन में इसे जरूर शामिल कीजिए, क्योंकि जब आप मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, तो ऑटोमेटिक हमारी बॉडी में ऐसे हार्मोन बिल्डअप होते हैं जो स्ट्रेस को हील अप करने में हमारी काफी मदद करते हैं। इसके साथ साथ आप उन लोगों से बात कीजिए जिनसे बात करके आपको अच्छा लगता है या जो लोग आपको खुश रखने की कोशिश करते हैं, और अच्छा अच्छा म्यूजिक सुने, क्योंकि म्यूजिक भी एक रामबाण का काम करता है स्ट्रेस को हील अप करने में। ये डिपेंड करता है आपको किस तरीके का म्यूजिक पसंद है, सॉफ्ट पसंद है, किस तरीके का पसंद है। सो आप उस तरीके का म्यूजिक सुने और अपने स्ट्रेस को हील अप करें। टिप नंबर टू है गुड स्लीप। गुड स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है इस दुनिया में हर एक इंसान के लिए। सो pregnancy में ये और भी ज्यादा मस्ट हो जाती है, क्योंकि जितना ज्यादा आप रेस्ट करते हैं उतना ज्यादा आपके माइंड भी रिलैक्स होता है। ऐसा नहीं है कि आपको काम नहीं करना है, आपको काम भी करना है, लेकिन काम के साथ साथ आपको अपनी बॉडी के हिसाब से रेस्ट की भी बहुत जरूरत है और इसके लिए नींद लेना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि काफी बार जब नींद पूरी नहीं होती तो ऑटोमेटिक हमारे बॉडी में स्ट्रेस आता ही आता है। सो कोशिश करें कि आप एक अच्छी नींद लें। टिप नंबर थ्री है एक हेल्दी डाइट। हेल्दी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, क्योंकि इसका सीधा सीधा संबंध हमारे बेबी से होता है। इसके ऊपर मैंने एक vedio भी बनाई हुई है हेल्दी डाइट के ऊपर, आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए और कौन कौन से विटामिन्स हैं, कौन कौन सी ऐसी सब्जियां हैं जो आपको खानी चाहिए। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां जाकर इसको देख सकते हैं।
गाइस टिप नंबर फोर आपके लिए मेरी ये है कि आप अपने आप को किसी से कंपेयर ना करें। आप ये ना सोचें कि मेरी वो वाली फ्रेंड तो अपने pregnancy के टाइम पे इतना कुछ खाती थी, मैं तो कुछ खा ही नहीं पाती हूँ। गाइस इससे ये कोई टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको जो अच्छा लगता है आप वो खाएं, जिससे बात करने का मन करता है आप उससे बात करें। ज़्यादातर जो प्रेग्नेंट Womans होती हैं उनको अपनी मम्मी से बात करना बहुत अच्छा लगता है, जो कि मुझे भी अच्छा लगता है इस पीरियड में। सो आप उनसे बात करें, अपने सराउंड्स ऐसे पॉजिटिव लोगों के साथ रहें जो आपको खुश रखने की कोशिश करते हैं या आपको जिनसे बात करके अच्छा लगता है। आपका जो मन करता है आप वो कीजिए। गाइस कहते हैं ना, laughter is the best medicine in the world. So हमेशा खुश रहिए। आप हर उस इंसान से बात कीजिए जो आपको खुश रखने की कोशिश करते हैं या आपको जिससे बात करके खुशी मिलती है, और हर उस काम में एंगेज रहिए जिससे आपको खुशी मिलती है। अच्छी अच्छी बुक्स पढ़िए, धार्मिक ग्रंथ पढ़िए, और इसके बावजूद अगर आपको स्ट्रेस के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो अपने गायनी से मिलने में बिल्कुल भी देरी मत कीजिए। वो आपको ऐसे टिप्स बताएंगी जिससे आपको स्ट्रेस से दूर होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो गाइज आपको कैसा लगा ये मेरा वीडियो, आप मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और keep watching, keep supporting Dhun Priya ki Entertainment.